दोस्तों आज हम बात करेंगे Tata LPT 2823 BS6 Phase 2 के बारे में जो कि 10 टायर गाड़ी है चैचिस में जो कि 230 सॉस पावर प्रोड्यूस करती है गाड़ी की ग्रॉस बीकल बेट की बात करें तो 28,000 किलोग्राम दिया गया है गाड़ी में इंजिन कमेंस 5.6 लीटर BS6 OBD 2nd एंड इंजिन कैपिसिटी 535 सीसी और मेक्जिमम पावर 179 किलोबाट 200 रपीम पर और मेक्जिमम टॉर्क 925 न्यूटर्मीटर जो की 116 रपीम पर मिलता है गाड़ी में जो कलच दिया गया है वो 395 डाइ और गेनिक कलच दिया गया है काड़ी में ट्रांस्मेंशन की बात करें तो G 750 अर्षट बील वेस पे और G 950 दिया गया है काड़ी के एक्स प्रेंट एक्सल की बात करें तो Extra Happy Duty 470 Veeam Diverse Iliot के साथ में मिलता है रियर एक्सल की बात करें तो R 110 LD at RFWD and RA 909 at RRWD पर दिया गया है काड़ी के संस्मेंशन की बात करें तो Front Suspension में Parabolic Leaf Spring जो की Front में दिया गया है इस गाड़ी में Rear Suspension Semi-Elliptical Multi Leaf Spring के साथ में दिया गया है ये गाड़ी Kevil और Cowl दोनों ही Option में अबलीवल रहती है गाड़ी के में टायर की बात करें तो इसमें 295 बटा 90 R20 Radial Tube टायर मौजूद है 10 टायर के साथ में गाड़ी में Ventilation के लिए दोनों तरह के Option दिये गए हैं Blower और AC दोनों ही Option अबलीवल रहते हैं गाड़ी में Fuel Tank Capacity 365 L.S.D.P.E. Technology के साथ में प्लास्टिक बॉड़ी में दिया गया है गाड़ी के लेंथ की बात करें तो 22, 24, 26, 28, 32 पूट के Option में मिलता है उसे ग्राउंड के लिए 248 समय में एट बलो रियल एक्सल डॉम दिया गया है गाड़ी के Configuration 6 x 2 दिया गया है अब बील वेज की बात करें जो 48 बील वेज, 56, 60 बील वेज, 68 बील वेज के साथ में दिया गया है दूस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे Like कर सकते हैं और अगर आप किसी और गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं तो Comment box में लिखकर वेज सकते हैं मैं अगली वीडियो में आपको उसके बारे में डिटेल में बताने की पूरी-पूरी कोसिस करूँगा तो चलिए फिर मिलते अगली वीडियो में, Thank You